Hello everyone, welcome to CUBE EDUCATION. और आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं 10th क्लास ने आज 8 अगस्त को एक सर्कुलर निकाला है उन Students के लिए जिन्होंने 10th क्लास में Basic Mathematics ली थी, जिसका कोड होता है 241। तो आज हम इस वीडियो में वो डिस्कस करने वाले हैं। तो जैसे कि सीबीएसई ने आज 8 अगस्त है और 8 अगस्त को एक सर्कुलर निकाला है और इस सर्कुलर में बताया गया है वो परमिशन क्या कर रहे हैं, permission to offer Mathematics 041, मतलब ये Mathematics स्टैंडर्ड Mathematics का जो कोड होता है ये वो कोड है 041 और ये 11th में भी यही कोड रहता है। जो स्टैंडर्ड Mathematics लेते हैं उनको ये बात मिलती है। तो ये क्या बोल रहे हैं, permission to offer Mathematics 041 in class 11th, मतलब इन क्लास 11th में उनको 041 मैथ्स मिलेगी। Who, student who offered Mathematics basic 241 in class 10, मतलब आपको पता होगा जो बच्चे 10th क्लास में पढ़ रहे हैं उनको दो तरह की मैथ्स अलाउड है, Basic Mathematics और स्टैंडर्ड Mathematics. तो जो बच्चे Basic Mathematics हैं वो 11th में जाकर Mathematics जिसका कोड 041 है वो वाली मैथ्स उन्हें अलाउड नहीं होती, वो मिलती नहीं है उनको, आ, खाली स्टैंडर्ड Mathematics वाले बच्चों को ही मिलती है। बट इसमें वो उन्होंने बोला है हम उन बच्चों को भी ऑफर कर रहे हैं जिन्होंने बेसिक मैथ ली थी इस साल। तो जैसे देखो यहाँ पे अगर ये बताया गया, पहले, पहले बेसिक बताई गई है कि जो बच्चे अर्लियर जो बच्चे थे 10th क्लास में जिन्होंने क्या ली थी, Mathematics ली थी स्टैंडर्ड वाली 041, तो उनको ऑफर क्या होता था, उनको ऑफर होता था 041 11th में, मतलब जो स्टैंडर्ड Mathematics का कोड है 041 उन्हीं को मिलेगा खाली। और जो बच्चे स्टूडेंट थे जो लेते थे Mathematics बेसिक जिसका कोड है 041, उन्हें 11th में क्या मिलता था, अप्लाइड Mathematics. ये, ये हुआ था, ठीक है, ये मिलता था ये। बट पास्ट टू ईयर से क्या है, कोविड चल रहा था, तो पास्ट टू ईयर से इन्होंने क्या कर रखा था, इन्होंने रिलैक्सेशन दे रखी थी कि जो बच्चे बेसिक मैथ वाले हैं उनको भी स्टैंडर्ड वाले जो मैथ्स था वो अलाउड है। मतलब जो पीसीएम में जो बच्चे मैथ लेते हैं या कॉमर्स विद मैथ लेते हैं वो वाली मैथ उनको अलाउड कर दी गई थी लास्ट ईयर से। तो इन्होंने क्या बोला कि जो करंट सेशन है, करंट सेशन कौन सा, 2022-23, जो कि कोविड की वजह से इफेक्ट हुआ, इसको भी इसके अंदर अंडर डाल दिया। तो इन्होंने क्या करा, उन्होंने क्या करा, डिसाइड करा है कि वो भी इसे क्या करेंगे, एक्सटेंड करेंगे this relaxation for 1 year. मतलब वो इस साल भी उन बच्चों को स्टैंडर्ड Mathematics दे देंगे, मतलब स्टैंडर्ड Mathematics और Basic Mathematics को दोनों को सेम मानेंगे। और जो 11th में जो मैथ्स होती है पीसीएम वाली, पीसीएम में जो मैथ्स यूज होगी या कॉमर्स विद मैथ में जो मैथ लेंगे वो वाली मैथ अलाउड है, जिसको हम 041 कहते हैं। अप्लाइड Mathematics नहीं, जो Mathematics 041 कोड होता है। तो मतलब अब बेसिक स्टैंडर्ड दोनों सेम है, जिन्होंने 10th में ली थी अब उन दोनों को सेम मैथ अलाउड है, वो ले सकते हैं अगर उन्होंने अभी तक 11th में एडमिशन नहीं लिया है, जो कि अभी चल रहे हैं, अभी अगस्त में पूरे वही एडमिशन चल रहे हैं। जो 11th क्लास के बच्चे हैं अभी उन्होंने एडमिशन नहीं लिया है, अभी भी वो सोच रहे हैं। तो जिन्होंने बच्चों ने बेसिक मैथ ली थी अगर वो 11th में मैथ लेना चाहते हैं और वो उनको लगता है कि हाँ वो कर लेंगे, तो जैसे यहाँ पे लिखा भी गया है कि उन्होंने क्या कहा, before permitting the Mathematics 041, मतलब उनको 11th क्लास में मैथ देने से पहले स्टूडेंट जो हेड ऑफ इंस्टीट्यूट है वो क्या देख लें, वो सेटिस्फाई होने चाहिए स्टूडेंट से कि वो उनका जो एप्टीट्यूड है और एबिलिटी है वो उस परस्यू करता हो किसके लिए, उस Mathematics के लिए करता है 11th क्लास में। ये नहीं कि जो बच्चों की मैथ्स इतनी वीक है और वो 11th में जाके मैथ्स ले लेते हैं तो वो आगे जाके उनको टफ हो जाता है, फिर वो 11th में जाके या तो वो उसे सब्जेक्ट चेंज कर लेते हैं या ट्वेल्थ में जाके परेशान होता है कि वो मैथ्स नहीं कर पा रहे हैं तो वो दूसरे सब्जेक्ट में भी फोकस नहीं कर पाते हैं। तो जो बच्चे बेसिक मैथ वाले हैं और बाय मिस्टेक उन्हें पता नहीं चला कि टीचर ने उनका बेसिक मैथ कर दिया है या उन्होंने पता नहीं था तो उन्होंने बेसिक मैथ में आ गए, बट उनका आगे जो एम था वो पीसीएम लेने का था या कुछ कॉमर्स विद मैथ लेने का एम था, उन्होंने कुछ टारगेट बना रखे थे, अगर वो नहीं कर पा रहे तो वो अब इस साल कर सकते हैं अगर वो बाय मिस्टेक उनका बेसिक मैथ हो गया था। और जो इंटरेस्टेड थे कि हम लेना चाहते हैं बट उनका बेसिक वैसे नहीं ले पा रहे थे, तो वो जाके स्कूल में जाके आप एडमिशन ले सकते हैं और मैथ्स भी ले सकते हैं, पीसीएम भी ले सकते हैं और आपका कॉमर्स विद मैथ और सब्जेक्ट तो वो उसके लिए तो एलिजिबल ही होंगे ही होंगे, बट अब वो उनको भी ले सकते हैं, ठीक है। तो ये सीबीएसई ने आज एक छोटा सा सर्कुलर निकाला था आठ तारीख को, तो जो बच्चे इंटरेस्टेड हों 11th में मैथ्स लेने के लिए वो जाके अब स्कूल में एडमिशन ले सकते हैं और मैथ भी ले सकते हैं। ये सर्कुलर सीबीएसई ने निकाल दिया है। तो जो बच्चे टेंथ के हैं जिन्होंने ये वीडियो देख रहे हों अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, जिससे कोई स्टूडेंट ऐसा हो जो पता ना हो जिसको कि इस बारे में, तो वो जाके अब स्कूल में जाके एडमिशन ले सकता है और मैथ्स भी ले सकता है, ठीक है बच्चों। ये छोटा सा आपके लिए इन्फॉर्मेशन थी, तो आप दोस्तों के साथ शेयर करना, जो भी हो आपके जो भी फ्रेंड हो उनके साथ शेयर करना, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।